असलम अलेकूम विलकम अगेन आज हमारी कोरॉलरा की पांच वी क्लास है और आज हम एक्स्ट्रेंड करने वाल हैं शेप टूल को तो आईए देखते हैं आराइट यहां पर अगर अगर आप देखें तो इकडूल के अदिछ आपको शेप टूल नजार आ रहा है और शेप टूल के अंदर फिर और भी बहुत सारे टूल मुझूद हैं लेकिन सबसे पहले हम शेप टूल को एक्स्प्लेंड करेंगे shape tool को explain करने से पहले मैं आप लोगों को यह बताऊं कि shapes ठीक है shapes जो होते हैं वो दो किसम के होते हैं यह एक वो shape होता है जिसे हम ड्रा करते हैं और फिर उसको हम curves में तबदील नहीं करते हैं for example मैं आपको देखा हूँ कि यह एक shape में select करता हूँ और अब यहां पर इसको ड्रा करता हूँ तो यह shape और same यह shape यह नहीं मैं इसके copy ले लेता हूँ यह shape इसको मैं यहां से curves में convert करता हूँ यह अब देख रहे हैं control क्यूं इसकी shortcut है और यहां से भी आप इसको convert to curves कर सकते है अब यह shape और यह shape दोनों बिल्कुल different है किस तरह different है मैं आपको दिखाता हूँ यह मैं shape tool select करता हूँ और आकर यहां click करता हूँ तो यहां पर आप देखें कि इसकी properties you disable है यह नहीं इसके properties एक किसम की है और अगर मैं यहां पर click करूँगा तो यहां पर आप देखेंगे कि इसकी properties change हो जाएगी यह मैं यहां पर click करता हूँ और आप देखें कि यहां पर इसकी properties कुछ तबदील हो चुकी है अगर मैं इसको select भी करता हूँ तब आप देखें कि और भी कुछ properties इसकी show हो रही है enable हो चुकी है तो यह object basically और यह object different है ठीक है इस object में और इस object में changes है यह यह अल elbow pitched का object है अब और यह एक अलइक का object है ठीक है ठीक है अप आप लोगोंने shapes के बारे में परग जाना होगा कि दो किसम के shapes होते हैं एक को हम curves में तबदील करते हैं और एक को हम curves में तबदील नहीं करते हैं आज इकक laas में shape tool का काम इस shape परесть proven करेंगे जो curves में तबदी यह पर नपन में स्टार को सेलिट करता हूं, यह पर एक star ड्राउ करता हूं, अब इसको मैंने कर्व में तबदील नहीं किया हूँए, यहां पर आप देख सकते हैं कि अभी तक कर्व में तबदील नहीं है, जब यह कर्व में तबदील हो जाएगा तो फिर यह option disable हो जाता है, अगर मैं यहां पर इसको करव में तबदील करता हूँ और आब आकर यहां पर क्लिक करता हूँ तो यह देखिए अब हमें मालूम होना चाहिए कि यह अबजेक्ट अब करव में तबदील हो चुकी है और यह वाला जो अप्जिट है अब यह करब में तबदील नहीं है ठीक है तो इसके साथ अब हम क्या कर सकते हैं शेप टूल के मदद से मैं आपको देखा हूँ यह मैंने शेप टूल सेलेट कर लिया यहां पराकर क्लिक किया ओर अब इसको मैं इस नोट से यहां पर आपको नोट नजारा रहा है यहां इसको प्लिक करके मूव करेंगे तो इस अपजिट में चेंजिस आपको नजर आने लगेगी ठीक है यह मैं इसको यहां से निचे की तरफ ले कर आता हूँ तो यह अब देखिए कि star की जो लिक्स है वो पतली होती जा रही है जितना मैं इसको अंदर की तरफ लेकर जाता हूँ तो यह बारिक होता जाएगा ठीक है और अगर मैं इसको यहां से यहां तक लेकर रहा हूँ तो यह और भी thickness की तरफ जा रहा है यह अबजेक्ट ठीक है मैं इसको यहां पर लेकर रहता हूँ और एक हप्सुरत सा effect मैं आपको बना कर दिखाता हूँ इससे यहां पर आकर एक और मैं object लेता हूँ इसको मैं black के साथ फिल करता हूँ और यह जो अब्जेक्ट है इसकी मैं फिलिंग करता हूँ वॉइड के साथ और यह ब्लेक ओड लाइन में इसकी रिमू करता हूँ ठीके अब इस अब यहां पर लेकर रहता हूँ चुंकि यह अब लेयर के मिचे हैं इसको हम shift page अब के साथ उपर लेकर रहते हैं और आप करते हैं चेंजिस इसकी लिक्स के साथ करते हैं जी देखिए एक बहुत अबसूरत सा object मुझूद है ठीके इसके अगर हम copy ले इसको चोटा बड़ा कर सकते हैं ठीके यहां पर रहत बना ले तो इस किसम की चीजे हम बना सकते हैं स्टार वाली shapes के साथ इसके इसके इलावा dю de lax बना सकते हैं और यह कमाल shape tool के साथ हो सकता है ठीके और अगर इसको हम modify करना चाहते हैं तो shape tool के بعد से modify करेंगे इसको इस तारा भी कर सकते हैं ठीके बिलर हम इसमें change कर सकते हैं एक और object हम इसको copy कर लेते हैं एक और object इसकी बन जाएगई इसको हम copy कर लेंगे और मैं यहां पर इसको fill करता हूँ ठीक है और तोड़ा से इसको मैं rotate करता हूँ इस तरह यह एक और shape इसकी बन भी ठीक है और अगर मैं इसको फिर से duplicate बना लेता हूँ copy इसकी बन गई और यहां से मैं इसको black even white red तो इस कसम की shapes हम बना सकते हैं ठीक है आते हैं एक और shape की तरफ यह मैं remove करता हूँ और यहां पर मैं एक और shape ले लेता हूँ यह रहा यह complex star और यहां पर मैं इसको draw करता हूँ as usual मैं इसमें भी filling करता हूँ white color के साथ मैं इसको fill किया अब यहां shape tool select कर लेता हूँ और किसी भी note से मैं इसको पकड़ लेता हूँ ठीक है किसी भी note से यह नि यहां पर आपको जितने भी note नजार आ रहे हैं आप जिस note से भी इसको पकड़ेंगे यह same वही काम करेगा ठीक है यह मैं इस note से पकड़ता हूँ और इसको मैं rotate कर रहा हूँ यह हम इसके साथ प्रासिस कर सकते हैं अगर यह object कर में तब्दीर हो जाए तो पर यह प्रासिस हम नहीं कर प्राइंगे यह देखिए मैं इसमें मजीद changes बनाने चाहता हूँ यह भी हां से चोटा बड़ा हो रहा है और यह देखिए अगर लोग समझ रहे होंगे किस तरह से हम shapes को modify कर सकते हैं हम shapes में changes ले कर सकते हैं इसके साथ हम और भी काम कर सकते हैं इसकी भी copies अगर ले ली जाएं इस तरह मैं इस जी copy लता हूँ और इसको rotate करता हूँ और पिर इसको मैं wait तो यह shapes खुबसूरत बनता जाएगा जितना हम इसके साथ मज़ीद process करेंगे किसी note से मैं पकड़ कर इसको change कर लेता हूँ यह shape ही change करता हूँ इस तरह की कुछीज इसके हिलाब और यह इस तरह की कुछीज ओके आरएट एक बात यहां पर मैं आपको बताना चाहूँ कि जो shape tool है इसके classes अभी तक finished नहीं हुई है और मज़ीद इसकी कुछ properties कुछ काम बागी है जो हम आनी वाले classes में explain करेंगे और shape वाले tool का class है class number 5 इसको हम parts में तकसीम करेंगे यही 5 class में पर part 1, part 2, part 3 तरह जितने भी parts बने तो उनमें हम इसको तकसीम करेंगे और इस तरह shape tool clearly सामने आ जाएगा कि क्या क्या हम इस tool के साथ कर सकते हैं तो उमीद है यह class आपको पसंद दए होगा अगर पसंद दए है तो please like भी कीजिए और subscribe नहीं किया है आपको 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 आपको